दॉस्टो आज में लेकर आ गया हूँ आप सभी Free Fire वोलो के लिए एक ऐसी अप्लिकेशन जिसमें आपको मिलेंगी Free Fire के डेली देर सारे डाइमंड्स, गिववेज वो भी बिलकल फ्री और सबसे सस्टे पाइसो मी ये रही विंजो एट जिसमें आप खेल साकते हो 100 से भी जाड़ा गेम्स जैसे लुडो, कॉल ब्रेक, शीब बाटल और जीत साकते हो रोजाना के लाखो रुपीज साथ हाई इसमें आपको स्टोर सेक्शन मी जाना है और यहाँ आप देख साकते हो ये सस्टे डाइमंड्स और मैंने किया इन डाइमंड्स को टॉप अप अपने Free Fire अकाउंट मी वो भी फ्री टुडिक इस बाट की, जल्दी से कीजिए विंजो डाउनलोड और आप भी मेरी तरह टॉप अप कीजिए Free Me Coop सारे डाइमंड्स साथ हाई एक और माज़िदार बाट, विंजो को अपने दोस्टों के साथ शेयर कीजिए आपको मिलेगा 100 रुपीज एक रेफरल पार, जाओ और उठाओ फायदा, लिंक इन डिस्क्रिप्शन 5, 4, 3, 2, 1, Are you ready? Game on! चल ये चलते हैं, बल्ले बास तयार है स्पारी की पहली गेंद खेलने के लिए सिधा फील्डर के पास खेल दिया है, गैब ढूनने में असमर्थ इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूज और नियंतरन के साथ गेंद बाजी करनी होगी यहाँ ओ, बहुत ही भैदरीन कप्तानी यहाँ, इसे कहते हैं होमवक करके आना, बल्ले बास को देखते हुए कवर्स पे फील्डर लगा दिया है अच्छा शॉट था ये, पर गेंद इंसाइड सर्कल को पार नहीं कर पाई गेंद बाज अपने पसंदीदा छोर से गेंद बाजी कर रहे हैं गैप में खेलने की अच्छी कोशिश, लेकिन फील्डर वहां मौझूद पॉजिटिव फील्ड प्लेस्मेंट लगाई है बोलर और कप्तान ने बहुती बढ़िया धंसे खेला, सिंगल के लिए बल्ले बास तयार अपनी पहली गेंद का सामना करने के लिए बिल्कुल चक्तमा खा गये हैं वहां, जन्रेट बढ़ागी की कोशिश स्पिनर को दूसरे छोड से लाया गया है कवर पे फील्डर तैनात किये हैं कैप्टन ने यह शॉट गया हवा में और गैप में भी गया बल्ले के बीचो बीच से मारा शॉट बहुत ही बढ़िया टाइमिंग और शॉट सेलेक्शन का प्रदर्शन कर रहे हैं लेकिन थोड़ा समल के ले में हैं बढ़ी पारी खेलने का पूरा मौका है कहीं उसे गवा न बैठे बढ़िया टाइमिंग खुप सोरती से गब ढूण अब बैट्समन ने किया इनके तरकश में से एक और चौक का निकल सकता है चलिए देखते हैं बहुत ही खराब शॉट सेलेक्शन ना प्लेस कर पाए ना टाइम और सीधा फिल्डर के हाथ में कैच दे बठे निराश होकर पैविलियन के तरफ लटते हुए अपनी चतुराई से बल्ले बाज को चाल में फासाइन होने बढ़िया गेंद बाजी बल्ले बाज नहीं गेंद खेलने के लिए पूरी तरह तयार अच्छा शोट था ये पर गेंद इंसाइड सरकल को पार नहीं कर पाई बहुत ही बड़िया शोट बहुत ही बड़ा सिक्स जाने जाते हैं ये बल्ले बाज ऐसे शोटों के लिए और जब फॉर्म में हो तो इन्हें रोकना ना मुम्किन होता है एक बार फिर स्वागत है अब सबका दूसरी पारी की शुरुआत में बले बाजों के सामने टागेट सेट है चलिए देखते हैं क्या वो ये चेस कर पाएंगे शुरुआती विकेट्स बहुत जरूरी होंगे फील्डिंग टीम के लिए हमें यहां अच्छा मुकाबला देखने मिल रहा है विकेट्स संभाल की खेलना होगा बाटिंग टीम को तेज गेनबास को लाया जा रहा है इस चोर से यह बहुती कठिन फील्ड है गेनबासी करने के लिए गेनबास को अपनी लाइन और लेंथ बड़ी सटीक रखनी होगी अच्छा बहुती बढ़िया फेलाई से और आजवाब शॉट्ट बहुत उम्दा यह तो रिपले में और भी बहतर लग रहा है शेत रक्षन में तब्दीली बहुत लै में नजर आ रहे है आसानी से दो रन ले सकते हैं यहां पर बल्लेबास बढ़िया रनिंग दोनों बल्लेबासों की विकेट के बीच नजाकत से खेल दिया है सिंगल के विए बल्लेबास अपनी पहली गेन की तैयारी करते हुए बहुत ही बड़ा सिक्स मानों कह रहे थे कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं इस शॉट को पड़ा भी है और जड़ा भी है बड़ी आस्ट्रू इनको बैटिंग करते देखना दर्शेन यह है गाप में खेलने की अच्छी कोशिश लेकिन फील्डर वहां मौझूद कवर पे फील्डर तैननाद किये हैं कैप्टन ने बहुत अच्छी रुनिंग बिट्वीन देविकेल्स और दूसरे शोर पे भी तेज गिंदबास को ही लाया जा रहा है क्या मैच देखने का अफसर प्राप्त हुआ है आज स्टेडियम खचा-कच बरी हुई और मैच अपने आखरी ओवर तक जाती हुई अच्छी तरीके से खेला आसानी से दो रुन मिल सकते हैं खराब रुनिंग बिट्वीन दो विकेट्स वहाँ ओ बहुत ही भैदरीन कप्तानी यहाँ इसे कहते हैं होमवर्क करके आना बले बास को देखते हुए कवर्स पे फिल्डर लगा दिया है और इसी के साथ जीत का लक्ष प्राप्ट दोनों बले बास यहाँ एक दूसरे को जीत की बधाया देते हुए खिलाडी एक दूसरे का हाथ मिलाते हुए ड्रेसिंग रूम की तरफ लॉट रहे हैं बढ़िया क्रिकेट का प्रदर्शन दोनों टीम द्वारा